जय हिंद, जय भारत दोस्तों। अगले दो हफ्तों में UPSI के लिए आर्टिकल यानी कि संविधान में जो अनुच्छेद हैं आपके, वो दो हफ्ते में कंप्लीट हो जाएंगे। जो डायरी वाला काम मैं आपको देता हूं कि अनुच्छेद लिखने के लिए, तो अब बारी आ जाती है कि हफ्ते में आप प्रैक्टिस कैसे करेंगे। डायरी जैसे डेली अगर आप लिख रहे होंगे, अगर एक कंटिन्यूटी बना के चल रहे होंगे और उसको बीच-बीच में देखते होंगे और फिर इस काम को कर लेंगे, यानी हफ्ते में मैं जो आपको एक वर्कशीट दे रहा हूँ, टेलीग्राम में इसका PDF डाल दिया हूँ, पूछना नहीं कि इसका PDF कहाँ मिलेगा। UPSI Aditya Singh जो Telegram Group है, कम्युनिटी में लिंक मिल जाएगा, चैनल के कम्युनिटी में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ठीक है। और नहीं मिले तो कानपुर आना, मैं आपको पर्सनली इसका लिंक भेज दूंगा, ठीक है। तीन तीन तरह से लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ पे करना क्या है, बहुत बच्चे सोचेंगे सर आप तो अनुच्छेद गलत लिख दिए, कई कमेंट करेंगे। तो मैं बता दूं ये क्या करना है, ये आपको सही मिलाना है। जैसे मैं फॉर एग्जांपल आपको बताता हूं, एक मिनट पेन आ जा मेरे दोस्त। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है 102, क्या लिखा हुआ है 102, तो 102 का मतलब यहाँ पूछा जा रहा है 102 अनुच्छेद में हमारा क्या है। तो 102 अनुच्छेद में क्या है आपका, सदस्य, सदस्यों के लिए निर्भरताएं, क्या है 102 में क्या है आपका, सदस्यों के लिए निर्भरताएं दिया है। फिर तब इसका मतलब क्या हुआ, इसके आगे आपको बी भरना चाहिए। 103 में क्या है, सदस्यों की निर्भरताओं से संबंधित प्रश्नों पर विनिश्चय कौन करते हैं, राष्ट्रपति करते हैं। 103 का डी हो जाएगा। इसी तरह 105 में क्या हो जाएगा, संसद के सदनों की तथा उनके सदस्यों और समितियों की शक्तियां और विशेषाधिकार, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक ए आ जाएगा। फिर आपका 108 में क्या है, कुछ दशाओं में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, संयुक्त बैठक बुलाता कौन है, राष्ट्रपति बुलाते हैं, लोकसभा अध्यक्ष जो है इसके अध्यक्ष रहते हैं। चलो 109 में क्या आ जाएगा, 109 में क्या दिया गया है, 109 में आपका दिया गया है धन विधेयक के संबंध में विशेष प्रक्रिया। क्या है, धन विधेयक के संबंध में विशेष प्रक्रिया। 110 में क्या है, धन विधेयक की परिभाषा है। 111 में क्या है, विधेयकों पर राष्ट्रपति की अनु, अनुमति बी। 112 में क्या है आपका, वार्षिक वित्तीय विवरण है। क्या है, वार्षिक वित्तीय विवरण। जो ये मैं तरीका बता रहा हूं, आप हफ्ते में 5 बार कर लीजिएगा इस पूरा पेज को आपको देखिएगा, और उसके बाद हफ्ते में सिर्फ एक बार करिएगा। यानी ये दवाई आपको कैसे लेनी है, पहले हफ्ते में आपका बीमारी बड़ा है तो आप क्या करिए, इस दवा को आप लगातार एक हफ्ता खाइए, फिर हफ्ते में एक बार इस दवा को खाते रहेंगे, इस तरह से करते रहेंगे, आपका अनुच्छेद भूलेगा नहीं। और ऐसे ही मैं आपको पूरा जो इम्पोर्टेंट अनुच्छेद है याद करवा दूंगा और बिना मेहनत के, बस हफ्ते में लेकिन एक बार ये पूरी दवाई लेनी पड़ेगी। चलो आ जाते हैं 114। 114 में आपका क्या है? विनियोग विधेयक है। क्या है 114 में? क्या है आपका? विनियोग विधेयक है। फिर उसके बाद 116 में क्या है? 116 में आपका लेखानुदान, प्रत्यानुदान और अपवादानुदान, तो यहाँ डी भर देंगे। 117 में क्या है? वित्त विधेयकों के बारे में विशेष उपबंध। 120 में क्या है? संसद में प्रयोग की जाने वाली भाषा, इसके अनुसार संसद में कार्य हिंदी या अंग्रेजी में किया जाएगा, तो यहाँ पे क्या हम कर देंगे? ए कर देंगे। चलो अब थोड़ा इसको और ऊपर उठाते हैं। तो इस दवा को लगातार पहले एक हफ्ता ले लेना, फिर हफ्ते में बस एक बार। चलो 121 क्या कहता है हमारा? 121 क्या कहता है? और 122, 123, 124। तो देखो 123 क्या है, मान लो अभी इसमें थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है, तो 123 राष्ट्रपति का अध्यादेश है। क्या है? राष्ट्रपति का अध्यादेश, तो यहाँ पे डी आ जाएगा। 124 में क्या आ जाएगा? उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन। फिर यहाँ पे क्या है? 121, 121 पे 121 में क्या हो जाना चाहिए हमारा? न्यायालय द्वारा संसद की कार्यवाहियों की जांच ना किया जाना, यहाँ पे छूट गया है, ना किया जाना। न्यायालय द्वारा संसद की कार्यवाहियों की जांच नहीं, एक ये बाईस में है आपका, एक मिनट एक मिनट, 121 में यही है, उच्चतम न्यायालय या किसी उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश के आचरण के बारे में संसद में चर्चा पर क्या है आपका निर्बंधन है, ये 121 में है। उच्चतम न्यायालय या किसी उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश के आचरण के बारे में, तो 121 यही हो जाएगा। 122 में आपका क्या हो जाएगा? न्यायालय द्वारा संसद की कार्यवाहियों की जांच न किया जाना। चलिए उसके बाद आ जाते हैं 126, 127, 129, 131। क्या क्या है देखिए, तदर्थ न्यायमूर्ति की नियुक्ति, कार्यकारी मुख्य न्यायमूर्ति की नियुक्ति, उच्चतम न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता, उच्चतम न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना। तो क्या हो जाएगा? 126 में है आपका कार्यकारी मुख्य न्यायमूर्ति की नियुक्ति, यानी सुप्रीम कोर्ट में अगर चीफ जस्टिस ना हो उस समय कार्यकारी किसको बनाया जाएगा? कार्यकारी मुख्य न्यायमूर्ति की नियुक्ति, ये अनुच्छेद 126 में है। तदर्थ न्यायमूर्ति, अगर मान लीजिए न्यायमूर्ति यानी जस्टिस की संख्या कम हो तो एडॉक पे जस्टिस लिए जाएंगे। एडॉक पे जस्टिस आपका किस में है?
127 में है। 129 में क्या है? उच्चतम न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना। 131 में क्या है आपका? उच्चतम न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता सी में है। क्या हो जाएगा? सी में हो जाएगा। इसी तरह से आगे बढ़ते हैं आप। 137 में क्या हो जाएगा? निर्णयों या आदेशों का उच्चतम न्यायालय द्वारा पुनर्विलोकन। क्या हो जाएगा? निर्णयों या आदेशों का उच्चतम न्यायालय द्वारा पुनर्विलोकन। फिर 141 उच्चतम न्यायालय द्वारा घोषित विधि का सभी न्यायालयों पर आबद्ध कर होना। क्या? उच्चतम न्यायालय द्वारा घोषित विधि का सभी न्यायालयों पर आबद्ध कर होना एक इसमें है, 141 में है। 143 उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की राष्ट्रपति की शक्ति। 148 भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। क्या हो जाएगा? भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन में क्या है? राज्यों के राज्यपाल, यानी हर राज्य के लिए एक राज्यपाल होंगे। राज्यपाल की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेंगे 155 अनुच्छेद के अनुसार। फिर आपका क्या आ जाएगा? फिर आपका क्या आ जाएगा यहाँ पे? राज्यपाल का पदावधि 156 में आ जाएगा क्या? 156 में राज्यपाल का पदावधि मैं देख लेता हूँ एक बार। हाँ सही है, 156 में राज्यपाल का पदावधि ही है। एक सौ उनसठ में राज्यपाल द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान। 156 में क्या है आपका? राज्यपाल का पदावधि है। एक सौ उनसठ में राज्यपाल द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान। चलिए फिर एक सौ इकसठ, एक सौ तिरसठ, एक सौ पैंसठ, एक सौ उनहत्तर। तो एक सौ इकसठ में जैसे आपका अनुच्छेद बहत्तर में राष्ट्रपति को शक्ति प्राप्त है क्षमा का, निलंबन परिहार का, उसी तरह एक सौ इकसठ में राज्यपाल को है। फिर उसके बाद यहाँ पे क्या कह रहा है? राज्यों में, राज्यों का महाधिवक्ता किस अनुच्छेद में है? राज्यों का महाधिवक्ता अनुच्छेद 165 में है। राज्यपाल को सहायता और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद एक सौ तिरसठ में है। एक सौ उनहत्तर राज्यों में विधान परिषद का उत्पादन या सृजन, यानी कि अगर आपको पता है छह राज्यों में विधान परिषद है, इसी तरह आपका विधान परिषद का उत्पादन या सृजन करना हो तो किस अनुच्छेद के माध्यम से? एक सौ उनहत्तर के माध्यम से। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या है आपका? 200, 201, 202, 210। हमको तो लग रहा है यहाँ पे क्या क्या हो जाएगा।
वार्षिक वित्तीय विवरण मुझे लगता है 202 हो जाएगा। वार्षिक वित्तीय विवरण 202 हो जाएगा। 210 विधानमंडलों में प्रयोग की जाने वाली भाषा हो जाएगी। फिर विधेयकों पर अनुमति या राष्ट्रपति के विचारार्थ आरक्षित ए हो जाएगा। 201 विचार के लिए आरक्षित विधेयक पर राष्ट्रपति की कार्रवाई। एक बार मैं मिला लेता हूँ, ठीक है, एक बार मैं मिला लेता हूँ सही हूँ कि नहीं हूँ। 200 में क्या है, विधेयकों पर अनुमति या राष्ट्रपति के विधेयकों पर अनुमति या राष्ट्रपति के विचारार्थ आरक्षित, एकदम सही 200। फिर आ जाते हैं 201 विचार के लिए आरक्षित विधेयक पर राष्ट्रपति की कार्रवाई, ये भी सही है। फिर आ जाते हैं 202 पे वार्षिक वित्तीय विवरण एकदम सही है। 210 विधानमंडलों में प्रयोग की जाने वाली आपकी भाषा आ गई। फिर आपका 213, 213 में राज्यपाल का अध्यादेश जारी करने की शक्ति। फिर 214, 214 राज्यों के लिए उच्च न्यायालय, आप डी हो जाएगा यहाँ पे। फिर 215, 215 में मुझे लगता है 215 में उच्च न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना है क्या? हाँ, 215 में आपका उच्च न्यायालयों का अभिलेख न्यायालय होना हो जाएगा और 216 में उच्च न्यायालय का गठन हो जाएगा। क्या? उच्च न्यायालय का गठन। तो ये बहुत कंफ्यूजन रहता है, उच्च न्यायालय का गठन और राज्यों के लिए उच्च न्यायालय। तो याद रखिएगा राज्यों के लिए उच्च न्यायालय 214 में है, 213 राज्यपाल का अध्यादेश हो गया, 215 जैसे आपका सुप्रीम कोर्ट अनुच्छेद 129 के तहत अभिलेख न्यायालय है, वैसे ही 215 के तहत उच्च न्यायालय अभिलेख न्यायालय है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। 219, 222, 223, 224, यहाँ पे देखिए क्या क्या है। तो 222 आपका जानते हैं क्या है, किसी न्यायाधीश का एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय को स्थानांतरण, तो ये हो जाएगा। फिर आपका क्या है, 219 है, अपर और कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति, कार्यकारी मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति, फिर किसी न्यायाधीश का हो गया तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों द्वारा शपथ, 219 मुझे लग रहा है शपथ हो जाएगा आपका। हाँ, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों द्वारा शपथ आपका 219 हो जाएगा और सबसे पहले आपका कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति 223 हो जाएगा और 224 में अपर और कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति।
223 में क्या हो जाएगा आपका? कार्यकारी मुख्य न्यायमूर्ति की नियुक्ति, क्योंकि पहले जो है कार्यकारी मुख्य न्यायमूर्ति की नियुक्ति सुप्रीम कोर्ट में भी था, तो यहाँ भी हाई कोर्ट में यही रहेगा। देखो कार्यकारी मुख्य न्यायमूर्ति की नियुक्ति आप देखना सुप्रीम कोर्ट में भी पहले था, तो हाई कोर्ट में भी हमने यह लगाए हैं 223 में। और 224 में आपका कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति, पहले मुख्य न्यायमूर्ति आए फिर आपका कार्यकारी न्यायाधीश। तो इस तरह से जब आप मिलाओगे ना, मैं निश्चित बता रहा हूं, इस दवा को लगातार छह बार यूज करोगे तो आपका भूलने का बीमारी, अनुच्छेद भूलने का बीमारी खत्म हो जाएगा। और उसके बाद हर हफ्ते में बस एक बार इसको मिला लेना, आपका अनुच्छेद का इलाज मैं कर दूंगा। ठीक है, इसके पहले भी अनुच्छेद 100 तक मैं आपको प्रोवाइड कर चुका हूं, तो अगले दो हफ्ते में अनुच्छेद आपका खत्म कर दूंगा। और UPSI एग्जाम में मिनिमम मिनिमम बता रहा हूं, जिस बच्चे का अनुच्छेद तैयार है कम से कम दो क्वेश्चन तो डायरेक्ट आपका बन जाएगा, लगभग उसे पता चल जाएगा हाँ इसका आंसर ये हो जाएगा। दो क्वेश्चन तो मिनिमम, और दो क्वेश्चन मतलब पांच नंबर तुम्हारा बन गया। कहीं से भी पूछ देंगे, कई बच्चों को ये सब अनुच्छेद थोड़ी पता रहेगा। अगर पूछ दिया उच्च न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना 215, बहुत लोगों को नहीं पता होगा। आपको लग रहा है ना कि आसान है, बहुत लोगों को नहीं पता रहेगा, क्योंकि याद तो कर लेंगे, भूल जाएगा, लेकिन ये जो मैं तरीका बनाया हूं ना, इससे भूलेगा नहीं। तो आप वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी कुछ देर बाद बीएनएस का भी सेक्शन आएगा, दो ढाई घंटे में, दो ढाई दो घंटे में बीएनएस का भी सेक्शन आएगा, तो उस वीडियो को भी आप जो है जरूर शेयर करिएगा अपने दोस्तों के पास। जय हिंद, जय भारत।